नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने चैनल रीना किचन रेसिपी में लोग स्वागत करती हूँ। तो अगहन का महीना चल रहा है, मार्गशीर्ष के पहले बृहस्पतिवार यानी गुरुवार में माँ लक्ष्मी की पूजा, व्रत और उपवास किया जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी की स्थापना और पूजा की परंपरा शुरू से ही चली आ रही है। तुलसी और लक्ष्मी की पूजा पूरे अगहन माह या फिर इस माह के गुरुवार को एक साथ करने वाले दान से लक्ष्मी खुश होती हैं। सनातन धर्म से ये चला आ रहा है। ग्रंथों में इसका विवरण किया गया है कि अगहन बृहस्पतिवार को अगर सुहागिन महिलाएं बुधवार की रात घर की साफ सफाई करने के बाद निष्ठा से लक्ष्मी की उपासना करें तो वह प्रसन्न होकर लक्ष्मी आपके स्थायी तौर पर आती रहेगी। तो आइए हम जानते हैं कि इस दिन विधि विधान से माँ लक्ष्मी की स्थापना का पूजा अर्चना की जाती है। घर के द्वार पर दीपों से रोशनी की जाती है। इस दिन घर के मुख्य द्वार से लेकर आंगन और पूजा स्थल तक चावल आटे के घोल से आकर्षक अल्पनाएँ बनाई जाती हैं। इस अल्पनाओं में माँ लक्ष्मी के पैर विशेष रूप से बनाए जाते हैं। साथ ही साथ इसके साथ ही अगहन महीने के गुरुवारी पूजा में माँ लक्ष्मी को प्रत्येक गुरुवार को अलग अलग पकवानों का भोग लगाने से उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। तत्पश्चात शाम होते ही माँ लक्ष्मी के सिंहासन को आम, आंवला, धान की बालियों से सजाएं और कलश की स्थापना कर माँ लक्ष्मी की पूजा करें। इस अवसर पर आस पड़ोस की महिलाएं बहु बेटियों को प्रसाद खाने के लिए विशेष रूप से निमंत्रण दें। इस प्रकार अगहन यानी मार्गशीर्ष माह में हर घर में माँ लक्ष्मी की स्थापना का विधि विधान से पूजा अर्चना करके माँ का आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। श्री माँ लक्ष्मी की व्रत कथा, अगहन बृहस्पति व्रत कथा, गुरुवार की व्रत कथा, इसे श्रवण और पठन करने से दुख दारिद्र्य दूर होता है। साथ ही इसकी व्रत कथा और कथा विधि नियम कुछ इस प्रकार से। यह व्रत पूजा करने से माता महालक्ष्मी प्रसन्न होती, सुख समृद्धि धन धान्य की कमी नहीं होती। इस व्रत को किसी भी महीने के प्रथम गुरुवार से शुरू कर सकते हैं। विधि नियम अनुसार इस गुरु हर गुरुवार को महालक्ष्मी व्रत करें। श्री महालक्ष्मी की व्रत कथा को पढ़े। लगातार आठ गुरुवार को व्रत पालन कर अंतिम गुरुवार को समापन करें। वैसे यह पूजा पूरे वर्ष भर भी की जाती है। पूरे वर्ष भर हर गुरुवार के दिन देवी की प्रतिमा या फोटो के सामने बैठकर व्रत कथा को पढ़ें और शेष गुरुवार के दिन आठ सुहागनों या कुंवारी कन्याओं को आमंत्रित कर उन्हें सम्मान के साथ पीठा और आसन पर बिठाकर श्री महालक्ष्मी का रूप समझकर हल्दी कुमकुम लगाएं। पूजा की समाप्ति पर फल प्रसाद वितरण करें तथा इस कथा की एक प्रति उन्हें देकर नमस्कार करें। केवल नारी ही नहीं अपितु पुरुष भी यह पूजा कर सकते हैं। ये सुहागिन व कुमारिकाओं को आमंत्रित कर उन्हें हाथ में हल्दी कुमकुम प्रदान करें। व्रत कथा की एक प्रति देकर उन्हें प्रणाम करें। पुरुषों को भी इस व्रत कथा को पढ़ना चाहिए। जिस दिन व्रत उपवास करे, दूध फलाहार करे, खाली पेट ना रहे। रात को भोजन से पहले देवी को भोग लगाएं और परिवार के साथ भोजन करें।
साथ ही साथ अगर हम बात करें पद्म पुराण की तो यह व्रत गृहस्थ जनों के लिए बताया गया है। इस पूजा को पति पत्नी मिलकर कर सकते हैं। अगर किसी कारणवश पूजा में बाधा आए तो औरों से पूजा करवा लेनी चाहिए, पर खुद उपवास अवश्य करें और उस गुरुवार को गिनती में ना लें। अगर किसी दूसरी पूजा का उपवास गुरुवार को आए तो यह पूजा की जा सकती है। दिन रात में भी पूजा की सकती है और दिन में उपवास करें और रात में पूजा के बाद भोजन कर ले। इस व्रत कथा को सुनने के लिए अपने आस पड़ोस के लोगों को, रिश्तेदारों को, आस पड़ोस के लोगों को, साथ ही साथ घर के लोगों को बुलाएं। व्रत कथा को पढ़ने पढ़ते समय शांति और एकाग्रचित होकर पढ़ते हैं। अगन के पहले बृहस्पतिवार को व्रत शुरू करें और अंतिम गुरुवार को उसका समापन करें। अगर माह में पांच गुरुवार आए तो पांचों गुरुवार को पूजा की जा सकती है। इस पूजा को करने के लिए किसी भी ब्राह्मण या पुरोहित की आवश्यकता नहीं होती। हर कोई अपनी भक्ति से पूजा कर सकता है। इसकी कथा कुछ इस प्रकार है कि एक दिन पूर्व ही घर को गोबर से लीप लें और फिर गीले कपड़े से पोछा लें। इसके बाद एक ऊंचे पीठे या चौकी पर छोटे मेज पर बीच में थोड़े गेहूं या चावल रख कर एक साफ सुथरे तांबे या पीतल के लोटे को पानी से भरकर चावल या गेहूं पर रखें और पानी में सुपारी, कुछ पैसे, दूध डालें। ऊपर से लोटे में चारों तरफ पांच तरह के पेड़ के पांच या सात पत्ते डालकर बीचों बीच एक नारियल रखें। उस नारियल पर देवी का फोटो चिपका लें और लोटे पर हल्दी कुमकुम लगाएं। साथ ही उस लोटे के गले में लोटे के हिसाब से कलावा बांध दे और नारियल के ऊपर एक छोटी सी चुनरी भी चढ़ा दे। साथ ही देवी की प्रतिमा या फोटो को पूर्व दिशा में मुंह करके या फिर उत्तर दिशा में मुंह करके स्थापना करनी चाहिए। साथ ही साथ उसके सामने पूजा आरंभ कर सकते हैं। मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं। ओम केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः। इन तीनों मंत्रों में से किस प्रत्येक मंत्र के एक एक आचमन करें। फिर फिर ओम गोविंदाय नमः बोलते हुए हाथ धो ले। फिर देवी को फूलों से जल का छींटा देते हुए स्नान कराएं, हल्दी कुमकुम लगाएं, पुष्पहार अर्पित करें, धूप दीप जलाएं। फिर इसके बाद भोग लगाकर महालक्ष्मी व्रत के महात्म्य का पाठ करें। महालक्ष्मी नमन अष्टक का पाठ करें। फिर देवी को प्रणाम कर कथा का पाठ शुरू कर सकते हैं। साथ ही साथ रात को फिर देवी की पूजा करें, मिष्टान्न का भोग लगाएं, गोमाता के लिए अन्न रखें और दूसरे दिन सुबह गोमाता को उनका हिस्सा अर्पित जरूर करें। परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर ही भोजन करें। दूसरे दिन सुबह स्नान करके पेड़ के पत्तों को निकले और घर में अलग अलग जगह से पानी को समुद्र, नदी, तालाब, कुएं या तुलसी की क्यारी में डाल दे। जिस जगह पूजा की हो वहाँ हल्दी कुमकुम छिड़ाकर तीन बार प्रणाम करें। इस प्रकार महीने के हर गुरुवार को करें तो मार्गशीर्ष यानी अगहन मास के चार गुरुवार हो तो चारों।
पांच हो तो पांचों को इसी प्रकार पूजन करें। इससे पद्म पुराण में ये बताया गया है कि जो कोई भक्त हर वर्ष की तरह श्री महालक्ष्मी का यह व्रत रखेगा उसे सुख संपदा और धन लाभ मिलेगा। कुछ लोग इसे केसरी व्रत भी कहते हैं, परंतु इस व्रत में किसी खास रंग के परिधान की कोई ज़रूरत नहीं होती। इसके अलावा महालक्ष्मी मंत्र, चालीसा, आरती इत्यादि का भी पाठ किया जा सकता है। श्री अगहन बृहस्पति व्रत कथा या श्री महालक्ष्मी की व्रत कथा के श्रवण और पठन के बाद से दुख, दारिद्रता इत्यादि यह सब दूर हो जाती है। तो इसके साथ ही इस प्रकार से भारतवर्ष के सौराष्ट्र में द्वापर युग की यह कहानी बताई गई है कि सौराष्ट्र में भद्रश्रवा नाम के राजा थे। वे बड़े पराक्रमी थे। चार वेद, छह शास्त्र, अट्ठारह पुराणों का उन्हें ज्ञान था। उनकी रानी का नाम सूरज चरित्रा था। रानी दिखने में बहुत ही सुंदर सुलक्षणा थी और पतिव्रता थी। उन दोनों को सात पुत्र और उसके बाद एक कन्या का वरदान मिला था। कन्या का नाम श्याम बाला था। एक बार महालक्ष्मी जी के मन में आया कि जाकर उस राजा के राजप्रसाद में रहें, इससे राजा को दुगनी धन दौलत की प्राप्ति होगी और वह इस धन दौलत से अपने प्रजा को और सुख दे पाएगा। गरीब के घर अगर रहे तो उसे धन दौलत प्राप्त हो तो वह स्वार्थी की तरह केवल अपने ऊपर ही खर्च करेगा। यह सोचकर श्री महालक्ष्मी जी ने बूढ़ी ब्राह्मण स्त्री का रूप धारण किया और हाथ में लाठी लिए लाठी के सहारे से रानी के द्वार पर पहुंची। यद्यपि उन्होंने बूढ़ी औरत का रूप धारण किया था, पर उनके चेहरे पर देवी का तेज था। उन्हें देखते ही एक दासी सामने आई। उसने इनका नाम, धाम, काम, धर्म पूछ लिया। वृद्ध ब्राह्मणी का रूप धारित माता लक्ष्मी ने कहा, बालिका, मेरा नाम कमला है, मेरे पति का नाम भुवनेश है और हम द्वारिका में रहते हैं। तुम्हारी रानी पिछले जन्म में एक वेश्या की पत्नी थी और वह वेश्या गरीब था। दरिद्रता के कारण हर रोज घर में झगड़े होते थे। उसका पति उसे रोज मारता था। इन बातों से तंग आकर वह घर छोड़कर चली गई और जंगल में खाली पेट भटकने लगी। उसकी इस दुर्दशा पर मुझे दया आई और तब मैंने उसे सुख संपत्ति देने वाली श्री महालक्ष्मी की कथा सुनाई और मेरे कहने पर उसने श्री महालक्ष्मी का व्रत किया। श्री महालक्ष्मी प्रसन्न हुई और उसकी गरीबी दूर हुई। उसका घर संसार दौलत संतति संपत्ति से भर गया और बाद में पति पत्नी दोनों परलोक सिधार गए। लक्ष्मी व्रत के कारण वे लक्ष्मी लोक में रहे। उन्होंने जितने साल महालक्ष्मी का व्रत किया उतने हजारों साल उन्हें सुख भोग मिला। इस जन्म में उसका जन्म राजघराने में हुआ, परंतु वह श्री महालक्ष्मी का व्रत करना भूल गई। उसे ये याद दिलाने में यहाँ आई हूँ। तो बुढ़िया की बातें सुनकर दासी ने उन्हें प्रणाम किया तथा श्री महालक्ष्मी का व्रत किस तरह किया जाए और इस बारे में पूछा तो बुढ़िया रूप धारण की हुई श्री महालक्ष्मी माता ने।
दासी को पूजा की विधि बताई और महिमा बताई। इसके बाद वह दासी माता को प्रणाम कर रानी को बताने अंदर चली गई। राज वैभव में रहते हुए रानी को अपने ऐश्वर्य का बहुत ही ज़्यादा घमंड था। संपत्ति और अधिकार की वजह से वह उन्मत्त रहती थी। इस प्रकार दासी द्वारा बताई गई बुढ़िया की बातें सुनकर वह आग बबूला होकर राजद्वार पर आकर बुढ़िया रूपी श्री महालक्ष्मी पर बरस पड़ी। अब उसे यह मालूम नहीं था कि श्री महालक्ष्मी माता बुढ़िया रूप धारण की हुई द्वार पर आई हैं, परंतु रानी का इस कदर रूखा बर्ताव और अपना अपमान अनादर देखकर माता ने वहाँ ठहरना ठीक ना समझा। वे वहाँ से चली चली पड़ी। राह में उन्हें राजकुमारी श्यामबाला मिली और उन्होंने श्यामबाला को सारी बात बताई। श्यामबाला ने अपनी ओर से श्री महालक्ष्मी माता से क्षमा मांगी। माता को उस पर दया आई और उन्होंने श्यामबाला को श्री महालक्ष्मी व्रत के बारे में बताया। उस दिन अगहन माह का पहला गुरुवार था, तो श्यामबाला ने परम श्रद्धा से श्री महालक्ष्मी का व्रत रखा और फलस्वरूप राजा सिद्धेश्वर के पुत्र मालाधार से उसका विवाह हुआ। वह धन दौलत ऐश्वर्य वैभव से मालामाल हो गई और पति के साथ ससुराल में आनंद से दिन बिताने लगी। इधर श्री महालक्ष्मी का रानी पर प्रकोप हुआ और फलस्वरूप राज भद्र सेवा का राजपाट सब नष्ट हो गया, यहाँ तक कि खाने के लाले पड़ गए। ऐसी हालत में एक दिन रानी ने राजा से निवेदन किया कि हमारा दामाद इतना बड़ा राजा है, धनवान है, ऐश्वर्यशाली है, क्यों ना हम उनके पास जाते हैं, वह हमारी मदद जरूर करेंगे। इस बात पर राजा बादशाह दामाद के पास रवाना हुई और राज्य में बहुत पहुंचकर एक तालाब के किनारे थोड़ी देर विश्राम लेने के लिए ठहरे। तालाब से पानी लेने आते जाते देखकर दासियों ने देखा तो उन्हें विनम्रता से उनकी पूछताछ की और जब उन्हें यह मालूम हुआ कि वे रानी श्यामबाला के पिता, तो दौड़ते हुए उन्होंने रानी को सारी बात बताई। रानी ने दासी के हाथ राज परिधान भेजकर उन्हें बड़े ठाट बाट से स्वागत सत्कार के साथ घर बुलाया गया। राजा बादशाह जब वापस लौटे तो उन्होंने रानी सूरत चंद्रिका को खुश देखा। उन्होंने सोने की मोहरों से भरे हुए घड़े का मुंह खोल दिया और बोला, हाय भगवान, घड़े में धन के बदले कोयले मिले हैं। यह सब श्री महालक्ष्मी के प्रकोप से है। इस प्रकार दुर्दशा में कई दिन बीत गए और रानी स्वयं अपनी कन्या के पास गई। वह दिन अगहन माह का अंतिम गुरुवार था, तो श्याम बाला ने महालक्ष्मी का व्रत किया, पूजा की, माता ने व्रत करवाया और इसके बाद रानी अपने घर आई। श्री महालक्ष्मी का व्रत रखने पर उसे राजपाट, धन दौलत, ऐश्वर्य मिला और फिर से सुख शांति आनंदमय जीवन बिताने लगी। कुछ दिनों बाद राजकन्या श्यामबाला अपने पिता के घर पहुंची तो उन्होंने देखा कि सूरज चंद्रिका को पुरानी बातें याद आई और वह अपने पिता को घड़ा भर कोयला दिया तो उसे कुछ भी नहीं मिला। इसी कारण श्यामबाला को पिता के घर आने पर उसका कोई आदर आतिथ्य नहीं हुआ, बल्कि अनादर हुआ। पर उसने इस बात का बुरा नहीं माना। अपने घर लौटते समय उसने पिता के घर से थोड़ा नमक ले लिया और अपने घर लौटने पर उसने पति से पूछा कि अपने मायके से क्या लाई हूँ? तो इस पर उसने जवाब दिया, वहाँ का सार लाई हूँ। तो पति ने पूछा, इसका मतलब क्या हुआ? तो श्याम बाला ने कहा, थोड़ा धीरज ज़रूर सब मालूम हो जाएगा। इस दिन श्याम बाला ने सारा भोजन नमक डाले बिना बनाया और परोसा। पति ने खाना चखा, सारा खाना नमक बिना था, इसलिए स्वाद ना आया। फिर श्याम बाला ने थाली में नमक डाला, इससे सारा भोजन स्वादिष्ट लगने लगा। तब श्याम बाला ने पति से कहा कि यही है मायके से जो मैं लेकर आई हूँ। पति का उसी बात सही लगी और दोनों ने हंसी मजाक करते हुए भोजन करने लगे। कहा गया है कि इस तरह जो कोई श्रद्धा भाव से श्री महालक्ष्मी जी की पूजा करे उसे माता की कृपा प्राप्त होती है, सुख संपत्ति शांति प्राप्त होती है और मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस प्रकार श्री अगन बृहस्पति व्रत कथा या श्री महालक्ष्मी की गुरुवार की व्रत कथा संपूर्ण होती है।